Hello friends, my name is Mahima, स्वागत करती हूँ मैं आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है वॉल्यूम। आज मैं आपको बताऊंगी वॉल्यूम क्या होता है और इसे चार्ट पर हम कैसे लगाते हैं और इसका यूज़ कैसे करते हैं। सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाली हूँ। तो वीडियो पसंद आए फ्रेंड तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये चैनल सिर्फ और सिर्फ learning पर्पज़ से है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक वॉल्यूम। सो फ्रेंड, सबसे पहले हम यहाँ पर ये जानते हैं कि वॉल्यूम क्या है। तो वॉल्यूम नंबर ऑफ शेयर्स जो एक टाइम पर बाय और सेल किए गए हैं, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो कि किसी टाइम पर कितनी क्वांटिटी trade हुई है, तो ये हम पता लगा सकते हैं वॉल्यूम से। जैसे यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखिए रिलायंस का ये चार्ट है और 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर है। तो 15 मिनट के अगर इस कैंडल की हम बात करें तो इस कैंडल का अगर हम वॉल्यूम देखेंगे तो ये पता चलेगा कि इस कैंडल में कितनी क्वांटिटी trade हुई है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि वॉल्यूम को हम लगाते कैसे हैं चार्ट पर। तो ये ऑप्शन हमें कहाँ पर मिलेगा, इंडिकेटर्स में, क्योंकि वॉल्यूम एक इंडिकेटर है। और ये इंडिकेटर लगाना जो मैं आपको बता रही हूँ, ये मैं आपको बता रही हूँ Dhan app पर बिल्कुल इजी वे में आप इसे लगा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे। देखिए ऑप्शन आएगा यहाँ पर इंडिकेटर्स का, इस पर हम क्लिक करेंगे तो इस तरह से कई सारे options आएंगे। तो यहाँ पर हमें क्या लेना है, वॉल्यूम। तो वॉल्यूम यहाँ पर हम टाइप करेंगे। देखिए जैसे ही आप यहाँ पर टाइप करोगे, यहाँ पर देखिए कई सारे options आएंगे। हमें बिल्कुल सिंपल लेना है वॉल्यूम। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे, देखिए यहाँ पर हमारा ये वॉल्यूम आ चुका है। यहाँ पर ये देखिए, ये कुछ नीचे आपको ये बार शो कर रहे हैं रेड और ग्रीन, तो ये हमारा क्या होता है, वॉल्यूम। अगर आपको इसकी सेटिंग चेंज करनी है तो सेटिंग के लिए देखिए यहाँ पर ऑप्शन आता है सेटिंग का, इस पर हम क्लिक करेंगे। बहुत कुछ इसमें चेंज नहीं करना है आपको। आप यहाँ पर कलर वगैरह या फिर स्टाइल वगैरह चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पर हम कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से कलर चेंज कर सकते हो। इस पर हमने क्लिक किया। जो यहाँ पर ये जो रेड कलर की लाइन्स शो करेंगी, इनका आप कलर चेंज करना चाहते हो चेंज कर सकते हो। जैसे हमने यहाँ पर ब्लू ले लिया तो देखिए यहाँ पर ये हमारा कलर चेंज हो चुका है। थोड़ा सा डार्क करना आप यहाँ से डार्क कर सकते हो, लाइट करना आप यहाँ से लाइट भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने जो कलर लेना था हम यहाँ पर रेड ही लेंगे, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे। तो यहाँ से हमने रेड कलर लिया। अगर यहाँ पर जो नीचे ग्रीन आ रहा है इसको डार्क करना है, इसको भी आप डार्क कर सकते हो इस तरह से। तो इसको हमने क्या कर लिया, डार्क कर लिया। तो यहाँ से आप ये कलर चेंज कर सकते हो। और यहाँ से अगर आपको लाइन चूज़ करना है तो देखिए ये तो हमारा बार था यहाँ, यानी कि ये हमारा कॉलम में शो करता है, ठीक है। यहाँ पर ये कॉलम, अगर आपको लाइन में चूज़ करना है तो वॉल्यूम आपका यहाँ पर लाइन में शो करेगा। देखिए वॉल्यूम किस में शो कर रहा है, लाइन में। थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है चीज़ों को समझना, तो इसलिए बिल्कुल सिंपल हम यहाँ पर क्या लेते हैं, कॉलम्स।
और यहाँ से हम क्या कर लेते हैं, ओके। तो देखिए यहाँ से इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, सेटिंग्स को भी चेंज कर सकते हैं वॉल्यूम की। तो बिल्कुल सिंपल है वॉल्यूम्स को लगाना। तो अगर आप अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हो धन पर तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप ओपन कर सकते हो, बिल्कुल फ्री में ओपन होता है और बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जिनका आप यूज़ बिल्कुल फ्री में कर सकते हो। तो आप लोगों में से कई लोग ऐसे हैं जो फ्री वाला जो ट्रेडिंग व्यू है उसको यूज़ करते हैं और उसमें क्या होता है कि दो या तीन से ज़्यादा आप इंडिकेटर्स एक साथ नहीं लगा सकते हो। अगर लगाना भी चाहते हो तो उसके लिए आपको पेड करना पड़ता है। लेकिन धन के साथ में अगर आपका अकाउंट है और धन के थ्रू अगर आप ट्रेडिंग व्यू ओपन करते हो तो आप जितने चाहे उतने इंडिकेटर्स एक साथ लगा सकते हो और बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जिनका आप बिल्कुल फ्री में यूज़ कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं फिलहाल और देखते हैं कि वॉल्यूम का यूज़ क्या है। तो चलिए अब इस चार्ट को हम सबसे पहले ओपन करते हैं ट्रेडिंग व्यू पर। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन आता है, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे तो एक अलग से यहाँ पर ये हमारे सामने ओपन हो जाएगा चार्ट। अब यहाँ पर देखिए जिस भी कैंडल पर आप पॉइंटर लेकर जाओगे उसका वॉल्यूम शो करेगा। जैसे इस कैंडल पर हमने अपने पॉइंटर को रखा तो देखिए वॉल्यूम यहाँ पर शो करेगा, देखिए शो कर रहा है। अगर छोटी भी कैंडल को लेकर जाएंगे, छोटे कैंडल पर भी, तो उसका भी वॉल्यूम शो करेगा। देखिए सब में वॉल्यूम शो कर रहा है कि उस कैंडल में कितनी क्वांटिटी trade हुई है। अगर आप इसको देखोगे फाइव मिनट पर तो फाइव मिनट पर अलग दिखाएगा, क्योंकि कैंडल सब यहाँ पर कितने मिनट की हैं, फाइव फाइव मिनट की हैं। देखिए इस कैंडल को देखिए, इस कैंडल का यहाँ पर वॉल्यूम कितना है, उससे कम है, ठीक है। तो यहाँ पर जिस तरह से आप टाइम फ्रेम चेंज करोगे उस तरह से वॉल्यूम भी चेंज होगा। तो इसको हम लगा लेते हैं पंद्रह मिनट। अब हम यहाँ पर ये जानेंगे कि इस वॉल्यूम का यूज़ क्या है और इसको यूज़ करना कैसे है। अब देखिए फ्रेंड, कोई भी टूल हो या फिर कोई भी इंडिकेटर हो, हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करता है। काम करता है आपका एक्सपीरियंस कि आपने उस टूल को किस तरह से यूज़ किया है और कितनी बार यूज़ किया है, कितने आप परफेक्ट हो। यहाँ पर जो चीज़ मैं आपको बताने जा रही हूँ वो मैं अपना एक्सपीरियंस यहाँ पर बताने जा रही हूँ कि मैं किस तरह से यहाँ पर वॉल्यूम्स का यूज़ करती थी। अभी भी आपने देखा कि मैं आपको चार्ट समझाती हूँ stock का, तो वॉल्यूम लगा होता है। तो यहाँ पर जो मेरा व्यू है वो मैं आपको यहाँ पर बताने वाली हूँ। अब देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने आपको कई बार बताया होगा कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस को निकालते हैं चार्ट पर जब हम trade करने जा रहे होते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस को निकाल लेते हैं। कैसे निकालना है तो देखिए यहाँ पर हमने ये टूल लिया हॉरिजॉन्टल लाइन। तो आपको यहाँ पर साफ साफ दिखाई दे रहा है कि अप साइड में ये क्या है, रेजिस्टेंस है, जहाँ से मार्केट ने फॉल किया है। यहाँ से मार्केट अप जा रहा था, यहाँ पर रुका, डाउन आया, फिर से यहाँ पर अप गया, फिर से यहाँ पर डाउन आया। तो ये हमारे लिए क्या है, रेजिस्टेंस। इसको हम यहाँ पर मार्क कर लेते हैं। ये अगर यहाँ पर सपोर्ट की बात करें तो देखिए सपोर्ट कहाँ पर निकल कर आएगा, तो सपोर्ट यहाँ पर हमारे पास जो है ये लेवल है, ये सपोर्ट है, क्योंकि देखिए यहाँ पर मार्केट ने क्या किया था, अप गया था, रिजेक्शन फेस किया, डाउन आया, गैप अप ओपन हुआ, तो यहाँ पर हमारे पास क्या है कि ये गैप है, मार्केट डाउन आया, इस गैप को फिल कर दिया, लेकिन यहाँ पर क्लोजिंग नहीं दे पाया इसके नीचे और यहाँ से फिर से बाइंग आई, तो ये हमारे लिए सपोर्ट का लेवल निकल कर आया। अब देखिए ये हमारे लिए रेजिस्टेंस हो गया, अब ये हमारे लिए सपोर्ट हो गया, सिंपल। अगर हम बात करें यहाँ से रिजेक्शन फेस किया, धीरे धीरे ये डाउन आ रहा है। देखिए यहाँ पर वॉल्यूम देखिए नीचे वॉल्यूम क्या है, यहाँ पर नॉर्मल है, कोई ज़्यादा वॉल्यूम नहीं दिखाई दे रहा, धीरे धीरे मार्केट आ रहा। अब इस कैंडल ने इतना बड़ा यहाँ पर फॉल किया, वॉल्यूम देखिए कितना बड़ा आया है, यहाँ पर वॉल्यूम बड़ा मिला। और इस कैंडल को देखिए, इस कैंडल में भी जो है हमें सेलिंग प्रेशर नजर आया, लेकिन डाउन साइड से क्या क्या रिजेक्शन ले लिया। अब यानी कि रिजेक्शन जो लिया है यहाँ से मूवमेंट तो दिखाएगा अप साइड, लेकिन ज़्यादा देर रुक नहीं पाएगा, फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि जो इतना बड़ा जो ये वॉल्यूम है, इसके बाद वाला जो वॉल्यूम है, इसके बाद वाला जो वॉल्यूम है वो इतना बड़ा नहीं है। तो वॉल्यूम यहाँ पर ये काफ़ी बड़ा है और उसके बाद वाले जो कैंडल का जो वॉल्यूम है वो अभी छोटा है, इसका हाफ है, तो बहुत बड़ा मूवमेंट एक्सपेक्ट नहीं कर सकते यहाँ पर हम। तो यहाँ से देखिए मार्केट मूव गया, मूव किया अपसाइड के लिए, लेकिन क्या हुआ यहाँ पर हमें फिर से फॉल मिला। फिर से देखिए यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा अप जाने की कोशिश किया, धीरे धीरे अप गया, धीरे धीरे अप गया, लेकिन ये यहाँ पर क्या था, यहाँ पर ये इसके लिए क्या था, रेजिस्टेंस था। अगर मार्केट यहाँ पर अप जा रहा है तो बार बार क्या कर रहा है, यहाँ से बार फिर से रिजेक्शन को फेस कर रहा है। देखिए कैंडल यहाँ पर कौन सी मिली आप इसी के आसपास से, देखिए कौन सी कैंडल है, rejection candle, shooting star candle. दूसरी कैंडल देखिए कौन सी मिली है यहाँ पर, फिर से शूटिंग स्टार कैंडल। एक इसने छोटा सा यहाँ पर एम पैटर्न बनाने की कोशिश करी है, देखिए मैं आपको यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाती हूँ। यहाँ से अप गया, रिजेक्शन मिला, डाउन आ गया, फिर से अप गया, रिजेक्शन मिला, डाउन आ गया। तो ये हमारे लिए रेजिस्टेंस हो गया। अब ज़रूरी नहीं कि इस लेवल को ही इस लेवल तक टच करे। यहाँ पर देखिए इंडिकेटर आपको कर रहा है कि क्या कर रहा है, रिजेक्शन फेस कर रहा है और प्लस एम पैटर्न ही बना रहा है। ये चीज़ आपको देखते देखते चार्ट पर आएंगी। अब जैसे यहाँ पर ये ब्रेक हुआ, देखिए जैसे ही ब्रेक हुआ सेलिंग प्रेशर इतना था कि मार्केट यहाँ पर डाउन आ गया। अब डाउन आया है तो सपोर्ट कहाँ पर लिया है, यहाँ पर ये जो लास्ट सपोर्ट है, क्लोजिंग नहीं मिली थी हमें, लेकिन इसी के आसपास जाकर इसने क्या किया, सपोर्ट लिया। और इस कैंडल का वॉल्यूम देखिए, इस कैंडल का नीचे देखिए वॉल्यूम किस तरह से ये वॉल्यूम आया हुआ है। तो यहाँ पर भी वॉल्यूम है और प्लस कैंडल में भी वॉल्यूम दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हम अपसाइड का trade नहीं प्लान करेंगे। आप लोग गलती क्या करते हो कि सपोर्ट पर आया, अब यहाँ से मार्केट अप जाएगा, अप जाएगा, चलो यहाँ पर हम अपसाइड का trade ले, ले लेते हैं। यही गलती होती है। वॉल्यूम से देखो हमें सीधे सीधे साफ साफ पता लग रहा है कि सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है। तो देखिए यहाँ, यहाँ पर क्या हुआ कि ये हमारे लिए लेवल था सपोर्ट का। सेकंड यहाँ पर अगर और भी ज़्यादा डाउन आता है तो नेक्स्ट जो सपोर्ट होगा वो कहाँ पर लेगा, इस कैंडल का जो लो बना हुआ है यहाँ पर। देखिए इसको मैं मार्क करूँ, एक सेकंड, आपको थोड़ा सा और क्लियर समझ में आएगा। यहाँ पर देखिए इसको हमने मार्क कर लिया, मार्केट डाउन आया, ठीक है। अब यहाँ पर डाउन आया, प्राइस एक्शन बना के अब गया, फिर से डाउन आया। डाउन आने के बाद रीटेस्ट किया और यहाँ पर फिर से डाउन आया। तो यहाँ पर अपसाइड की trade लेना हमारे लिए काफ़ी रिस्की है, जब तक हमें यहाँ पर इस कैंडल से बड़ा वॉल्यूम नहीं मिलता है तब तक हमें यहाँ पर जो मेरा व्यू है कि डरने की ज़रूरत नहीं है अप साइड के लिए कि अचानक से यहाँ से मार्केट ऊपर भाग जाएगा। मेरा व्यू यहाँ पर डाउन है। अब प्राइस एक्शन ने भी क्या किया, यहाँ पर मेरी हेल्प करेगी, प्राइस एक्शन वाइज भी मार्केट डाउन है, प्लस जो यहाँ पर वॉल्यूम है उसके अकॉर्डिंग भी क्या है यहाँ पर सिनेरियो डाउन साइड का दिखाई दे रहा है। तो देखिए किस तरह से यहाँ पर मार्केट ने क्या किया, सपोर्ट ब्रेक किया। इसको मैं रिमूव करती हूँ। देखिए देखिए यहाँ पर डाउन आया, फिर से कैंडल ने क्या किया, रीटेस्ट किया, डाउन आया, रीटेस्ट किया, डाउन आया। तो ये जो कैंडल थी, इस कैंडल का जो लो था ये हमारे लिए क्या बन गया था, रेजिस्टेंस। मार्केट डाउन आ गया। देखिए किस तरह से इसी को रीटेस्ट किया, इसके ऊपर अब नहीं गया ना क्लोजिंग दी, यहाँ पर क्लोजिंग तो दी। अब यहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा कि मैडम यहाँ पर क्लोजिंग दी है, दी है क्लोजिंग, लेकिन क्या इसका हाई ब्रेक किया इस कैंडल ने? इस कैंडल ने, ये जो कैंडल है, इस कैंडल ने हाई ब्रेक किया नहीं किया। तो प्राइस एक्शन तो हमें नहीं दिखाई दिया ना अपसाइड के लिए, तो हम अपसाइड की trade क्यों लेंगे। फिर से इस कैंडल ने ब्रेक किया तो ये हमारा सपोर्ट था, ब्रेक हुआ, ब्रेक होकर इसने रीटेस्ट किया और यहाँ से फिर से डाउन। वॉल्यूम से भी हमें एक बार कंफर्मेशन मिल गया कि जो हमारा ट्रेंड है वो क्या है, यहाँ पर अभी कंटिन्यू है। यहाँ पर अपसाइड का trade फिलहाल हम प्लान नहीं करेंगे जब तक हमें यहाँ पर प्राइस एक्शन चेंज होते हुए नज़र नहीं आएगा, यानी कि जब तक हमें प्राइस एक्शन नहीं मिलेगा और बड़ा वॉल्यूम नहीं मिलता तब तक हम अपसाइड का trade प्लान नहीं करेंगे। चलो ये तो बात हो गई डाउन साइड के लिए। अब इसी तरह से हम यहाँ पर देखते हैं अप साइड के लिए। देखिए यहाँ पर हम देखते हैं वॉल्यूम कहाँ पर आया है बड़ा, अगर हम बात करें ये। अब यहाँ पर देखिए मार्केट गैप अप ओपन हो गया, गैप अप ओपन हुआ, ऑलरेडी इतने पॉइंट यहाँ पर गए। उसके बाद देखिए मार्केट फिर भी ऊपर गया और यहाँ पर वॉल्यूम देखिए कितना बड़ा वॉल्यूम आया हुआ अप साइड के लिए। तो अगर इससे बड़ा वॉल्यूम आता है यहाँ पर रेड, और यहाँ पर ये जो सेकंड कैंडल बनी हुई है ना रिजेक्शन कैंडल, तो मैं यहाँ पर डाउन साइड का trade प्लान कर लेती। लेकिन वॉल्यूम इतना बड़ा है अप साइड के लिए, और इस कैंडल का वॉल्यूम देखिए जो नेक्स्ट कैंडल बनी हुई है ये नॉर्मल यहाँ पर वॉल्यूम है। अगर इस कैंडल से ज़्यादा होता तो मैं यहाँ पर डाउन साइड कर लेती, फिर मुझे यहाँ पर डर लगता, कन्फ्यूज़न लगता कि इतना बड़ा वॉल्यूम रेड भी है और इतना ही बड़ा यहाँ पर ग्रीन आ गया है तो मार्केट अप डाउन कर सकता है। लेकिन यहाँ पर वॉल्यूम के अकॉर्डिंग जो ग्रीन कैंडल बनी है तो मूवमेंट यहाँ पर अपसाइड दिखा सकता है। तो देखिए जैसे यहाँ पर फर्स्ट कैंडल का हाई ब्रेक हुआ, देखिए ये फर्स्ट कैंडल है, फर्स्ट कैंडल का ये हाई यहाँ पर ब्रेक हुआ, मार्केट के लिए क्या बन गया, रेजिस्टेंस बन गया फर्स्ट कैंडल का।
यहाँ से दोबारा रिजेक्शन फेस किया, यहीं पर ही मूव करता रहा, मूव करता रहा और उसके बाद यहाँ पर इसने क्या किया, ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट किया, अब गया फिर से डाउन आया। अब देखिए यहाँ पर कैंडल कौन सी बनी, शूटिंग स्टार कैंडल। लेकिन इस कैंडल का वॉल्यूम देखिए कितना बड़ा है, इस कैंडल का भी वॉल्यूम है, जो ये जो रेड कैंडल है इसको भी कवर कर लिया, तो वॉल्यूम यहाँ पर अभी भी है ग्रीन, तो इसका मतलब क्या है, मूवमेंट यहाँ पर अपसाइड का मिल सकता है, छोटा मूवमेंट हो लेकिन मिल सकता है। अब यहाँ पर फिर इसने क्या किया, प्राइस एक्शन बनाते हुए मूवमेंट दिया अपसाइड के लिए। देखिए कितना बड़ा मूवमेंट मिला यहाँ पर अपसाइड के लिए, और कितने पॉइंट अगर हम यहाँ पर देखें, अगर इस कैंडल का देखें यहाँ से, अगर हम यहाँ पर मार्क करें जो गैप हुआ है यहाँ से देखिए कितने पॉइंट मिले, 90 पॉइंट। इस कैंडल का जो वॉल्यूम है इसके अकॉर्डिंग अगर हमने यहाँ पर trade को लिया हुआ है तो देख सकते हैं आप कितना मूवमेंट हमें देखने को मिला है अप साइड के लिए। अब यहाँ पर इस कैंडल का वॉल्यूम देखिए कितना बड़ा वॉल्यूम आया है रेड कलर का। कैंडल्स को देखिए डाउन साइड से रिजेक्शन है, लेकिन यहाँ पर वॉल्यूम देखिए कितना बड़ा है। तो यहाँ से अगर मार्केट मूव करता है अप साइड के लिए तो बहुत ज़्यादा देर तक ये टिक नहीं पाएगा और रिजेक्शन फेस करके आ सकता है डाउन साइड में। तो देखिए यहाँ पर से इसने जो क्या किया है, डाउन आया, सपोर्ट लिया, मूव किया अप साइड और यहाँ से फिर से फॉल दिखा दिया। और यहाँ पर देखिए धीरे धीरे करके ये फिर जा रहा था अप साइड के लिए, यहाँ पर इसने क्या किया, एम पैटर्न बनाया और देखिए किस तरह से फॉल मिला। तो देखिए फ्रेंड, सिर्फ वॉल्यूम को लेकर हम यहाँ पर कोई भी trade प्लान नहीं कर सकते हैं। वॉल्यूम से पहले हमें क्या देखना पड़ता है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस। जो चीज़ें मैं देखती हूँ वो मैं आपको बता रही हूँ। सपोर्ट रेजिस्टेंस देखा, सपोर्ट रेजिस्टेंस निकाल लिया, उसके बाद हमने देखा प्राइस एक्शन, कैंडल्स को देख रहे हैं कि क्या कैंडल्स बन रही हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर हम वर्क करते हैं। और वॉल्यूम क्या करता है, वॉल्यूम एक सपोर्ट देता है और देखिए हंड्रेड परसेंट काम नहीं करता है ये। आप चीज़ों को देखते रहोगे तब चीज़ें समझ में आएंगी कि कहाँ पर ये फेल हो सकता है। तो जब लेवल ब्रेक हो रहा हो और उसके पहले कोई कैंडल बनी हो, उसका वॉल्यूम आया हो, अप साइड के लिए हो चाहे वो डाउन साइड के लिए हो, तो फिर हम वहाँ पर वर्क करते हैं। यानी कि एक मूवमेंट आ सकता है ब्रेकआउट पर, अप हो या फिर डाउन हो। और फिर वॉल्यूम की हेल्प से हम ये भी पता लगा सकते हैं कि जो ब्रेकआउट है वो फेक ब्रेकआउट है या फिर रियल ब्रेकआउट है। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अब आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, इन चीज़ों को देखना है चार्ट पर और प्रैक्टिस करना है कि ये चीज़ें किस तरह से काम करती हैं। ये चीज़ें एक दिन में नहीं समझ में आएगी, डेली डेली आप इन चीज़ों को देखना स्टार्ट करोगे तभी समझ में आएगी। कोई भी चीज़ एक दिन में काम नहीं करती है। तो फ्रेंड, इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ मैंने stock बताया है कि stock में कैसे वॉल्यूम को लगाते हैं और यूज़ करते हैं। नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगी वॉल्यूम पर, वो मैं आपको बताऊंगी निफ्टी और बैंक निफ्टी के चार्ट पर कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में कैसे हम वॉल्यूम को लगाते हैं और कैसे उसका यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और जो भी आपके सवाल हैं उन्हें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा और इस वीडियो से आपने क्या सीखा ये ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए friends, good bye and thanks for watching.